कबीर धाम जिले में कुरोना वायरस जैसे महा बिमारी के रोग धाम के चलते जिले के और चतिसगड के आखरी बॉर्डर राष्ट्री राजमार्ग 30 धवाई पानी रायपूर जबलपूर मार्ग को सील कर दिया गया है चतिसगड और मध्यप्रदेश को जोड़ने वाला रायपूर जबलपूर मार्ग है जहां पर हजारों की संख्या में वाहन चलते थे लेकिन कुरोना वायरस जैसे महा बिमारी से निपटने के लिए रजसरकार दोरा चतिसगड को लॉक्टाउन 244 लागू कर दिया गया है बंदकासर कबिरधम चीले में देखने को मिल रहा है वही चतिसकड और मध्यप्रदेश के बॉर्डर पर पुलिस के जवानों द्वारा स्वास्तविभाग की टीम और HDM तहसिलदार द्वारा कडाई से निगरानी रखा जा रहा है वही विश्यसकारी जैसे दैने कुप्योगी समान वहन को ही विश्यस जाच करके ही बॉर्डर में प्रवेश्य दिये जा रहे हैं तो वही दूसरी ओर सड़कों पर अन्या समान से भरे वहनों की लंबी लाइन लग गई है जीले के जन प्रत्रेधियों द्वारा भी आम जनताओं को घर से नहीं निकलने का आगरा कर रहे हैं कुछ विश्यस काम आने पर मास्क लगा कर लोग कुछ समय के लिए ही निकल रहे हैं ये धवई पानी गाउं है चतिसगर और मध्यप्रदेश की सीमा है पानी कलेक्टर महोदाय के आदेश ने हमने पुरी तरह ऐसीमा सील कर दी है केवल जो आवस्यक वश्तु की समागी ला रहे हैं केवल उनहीं ट्रकों को हम एलाव कर रहे हैं बाकी कोई चतिर से मध्य प्रदेश की दिशा में जा नहीं सकता है। छोटे गाड़ियों के इस बारे के चोटे गाड़ियों को आवागुण हमímी करने दे रहे हैं। बहुत ही रेयर ही से ने स्पेस है जैसे की कोई जीन का मेडिकल या का इसी है। तो हमारी यहां पे health team लगी है, वो उनका travel history, उनका health check-up कर रही है और उनको home isolation में रहने की proper सलाह के साथ हम उनको जाने दे रहे हैं, साथ की उनकी जानकारी संबची जीलों को भी भेज रहे हैं ताकि उन पर लगातार निगरानी बनीदा। उसका screening हो रहा है, उसको जांच किया जा रहा है, उसमें कोई coronavirus के कोई लच्छन चीने तो नहीं मीर रहा है, जैसे किसी कोई सर्दी खांसी, इसांस ले में परिसानी या फिर किसी भी परकार का दिक्कत तो नहीं है, इसकी पूरी जनकारी रस्वास से भाग के team की दोरह ली जा करोना वाइरस से बचाव के लिए कि वो अपने हाथ को अच्छी तरीके से सेनेटाइजर से दिन में तीन-चार बार दोएं और बिना हाथ दोए चेहरे को ना छुएं जो प्रेक्ति बाहर से आ हैं, वो हमें सब मास्क करें, बिल्कुल बाहर से पलायन करके आ रहे हैं, उनक अधर टैम्स निउस के लिए कवरधा से जीवन साहू की रिपोर्ट